सुप्रीम कोट ने फोर रेश्यो त्री अजीज बाश्या बनाम भारल संग मामले को खारिच कर दिया जिसमें 1967 में कहा गया था कि चूंकि अलेगड मुस्लिम विश्वविद्याले एक किंद्रिय विश्वविद्याले था इसलिए इसे अलपसंखिक संस्थान नहीं माना जा सकता इस पर सुप्रीम कोट ने कहा है कि एम यू अलपसंखिक दरजे का मुद्दा नियमित पीछ द्वारा तैंकिया जाएगा वकीलों ने आदेश को लेकर क्या जानगारी दी सुनिया अजीज बाशा ने ये कहा था कि अगर एक कानून के तहत एक एजुकेशनल इंस्ट्यूशन एस्टैबलिश हुआ है तो इसका मतलब मानॉर्टी नहीं है वो अगर कानून के तहत हुआ है तो वो फाइंडिंग ओबरूल हो गई है क्योंकि शादान जी ने कहा अगर अगर इस्टैबलिश अगर हुआ है अगर खत हैं लेटर्स हैं जिसने साफ प्ष्ट होता है कि इस इन्स्ट्यूशन का परक्ष यह था कि वो मानॉर्टी के लिए एजुकेशन लाये तो minority institution होगा और यह ज़रूरी नहीं है कि बस minorities हो उसमें या minorities की language बस हो उसमें वो सब ज़रूरी नहीं है as long as उसका main purpose हो minority education के लिए तो वो काफी है अलिगर मुस्लिम इंवर्स्टी के minority का मामला वो अब आगे की regular bench decide करेगी यह एक reference आया था इसमें इनको यह decide करना था कि अजीज बाशा का जो judgment जो सुप्रीम कोट ने दिया था five judges ने क्या वो correct था क्या वो correct नहीं था एक तो यह issue था और दूसरा यह issue था सुप्रीम कोट की बेंच के सामने कि indicia क्या होने चाहिए किसी भी institution को minority declare करने के लिए what should be the indicia किनों ने उसको establish करा किसने उसके अंदर funds दिये किसने उसके administration को चलाया वो सब चीजों को court ने आज decide करा है और उसमें उने lay down करा है कि minority institution को अगर minority बनाया जाए तो उसके लिए article 3031 की जो सुप्रीम कोट ने दी हुई है कि minority को अपना establish करने का अख्तियार है वो pre independence day के जो universities जो बनी है उसके लिए भी उन्होंने उसको माना है कि वो भी उनके लिए भी apply होने चाहिए हैं वो ही principles तो इस principle के हिसाब से जो भी institutions बनी है जिन्होंने minorities ने बनाई हैं उनको अपना अक्तियार होगा बनाने का उसको चलाने का और ये जो illegal university का main मामला था जिसके अंदर वो minority का मामला उसका अटक रहा था वो एक अजीज बाशा के जो judgment था five judges का जिसमें उन्होंने बोला था के university जो है ये act of parliament की वज़े से बनी थी ये administration और वो सब चीजें जो है उसको establish कर पाने वाली बात जो है उसके अंदर रह गई थी तो उसको आज Supreme Court ने overrule कर दिया है और ये reference के बाद अब ये normal court के सामने ये reference के जितने भी issues decide हुए है normal court के सामने जाएंगे और वो उसके बाद उसको decide करेंगे university के मामले को EMU के मामले को भी उसको decide करेंगे इस reference के light देखे देखे criteria वो ही है इंडीसिया इंडीसिया उसमें यही बोला गया था what will be the indicia for deciding an institution to be a minority institution तो minority institution को बनाने के पीछे क्या मकसद था किन लोगों ने बनाया उसको क्या उनकी मंच्छा थी क्या उनका correspondence हुआ था different institutions से different governing bodies से और किनों ने उसके लिए funds को इखटा करा है किनों ने उसके buildings के लिए पैसा ही खटा करा है वो सब चीजों को ध्यान में रखते हुए वो minority का institution decide करा जाएगा अलिगर मुस्लिम विशुविद्याले की कुलपती नैमा खातून और मुस्लिम यूथ असोसियेशन के अध्यक्ष मोहमद आमिर रशीद की इस आदेश पर क्या प्रतिक्रिया रही सुनिये करते हैं तमाम humility के साथ में और आगे कि तो कोई भी चीज नहीं कहिए सकती जब तक कि पूरा judgment नहीं पढ़ा जाए लेकिन इसको अगर हम दो जुमलों बात करें दो वाकियों में तो इसको हम हम एकसेप करते हैं और इसको हम वेलकम करते हैं अभी जो सुप्रिम कोड ने कहा है कि तीन जजों की बहुत से लीगल इशूज है इसको जब पूरा judgment जब तक नहीं पढ़ा जाए और पूरा इतने बड़ा document होता है तो जब पूरा पढ़ लिए जाएगा तभी उसके बारे कोई बात करने की position हो सकती है इस वक्त अभी इस stage में कुछ कहना मुश्किल है लेकिन अभी यहीं कह सकते हैं यह judgment है और हमारे लिए खुशी की बात है श्रेष्ट भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें बेल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेष्ट भारत